नमस्कार, बिहार समाचार में आप सभी का स्वागत है। आज है 12 अगस्त, तो चलिए बिहार के 15 प्रमुख खबर के बारे में जानते हैं। बिहार में कोरोना संक्रमण तेजी से फैल रहा है। सूबे में हर दिन हजारों की संख्या में मरीजों का इजाफा हो रहा है। स्वास्थ्य विभाग की ओर से कोरोना को लेकर ताज़ा अपडेट जारी किया गया है। नई अपडेट के मुताबिक बिहार में चार हज़ार इकहत्तर लोग कोरोना पॉजिटिव मिले हैं। इसके साथ ही बिहार में कोरोना संक्रमित की संख्या बढ़कर छियासी हज़ार आठ सौ बारह हो गई है। अब तक कुल एक्टिव मरीजों की संख्या बत्तीस हज़ार दो सौ बाईस हो गई है। एनडीए में शामिल जदयू भले ही समय पर चुनाव कराने के लिए बेचैन हो, लेकिन लोजपा चुनाव के लिए हरगिज तैयार नहीं है। चिराग पासवान के बाद अब उनके पिता रामविलास पासवान इस मामले को लेकर खुलकर सामने हैं। रामविलास पासवान ने साफ शब्दों में कहा है कि बिहार में राष्ट्रपति शासन लगे या कोई अन्य विकल्प अपनाना पड़े, लेकिन अभी चुनाव का वक्त नहीं है। अभी कोरोना संकट से बिहार जूझ रहा है। ये बातें उन्होंने एक न्यूज चैनल से बात करते हुए कही। जाप सुप्रीमो पप्पू यादव ने आज सारण और गोपालगंज के बाढ़ प्रभावित इलाकों का दौरा किया। गंडक के जल स्तर में वृद्धि के कारण आई बाढ़ और कटाव का निरीक्षण किया। सारण के तरैया और गोपालगंज जिले में वेंकटपुर में तटबंधों का निरीक्षण करने के बाद वे बाढ़ से प्रभावित महिलाओं से मुलाकात कर उनकी समस्या सुनी और उन्हें आर्थिक मदद किया। पप्पू यादव ने कहा कि शौचालय न होने के कारण महिलाओं को सबसे ज़्यादा समस्या का सामना करना पड़ रहा है। सरकार को बाढ़ग्रस्त इलाकों में राहत शिविर चलाने चाहिए। मशहूर शायर राहत इंदौरी का निधन हो गया। कोरोना पॉजिटिव पाए जाने के बाद उन्हें मध्य प्रदेश के इंदौर में अस्पताल में भर्ती कराया गया था। कोरोना पॉजिटिव होने के बाद की जानकारी राहत इंदौरी के बेटे सतलज और खुद राहत इंदौरी ने ट्वीट करके दिया था। स्वतंत्रता दिवस नजदीक आते ही कैमूर जिले में झंडा तोलन को लेकर तैयारियां शुरू हो गई है। इसी को लेकर जिला पदाधिकारी कैमूर एवं पुलिस अधीक्षक दिलनवाज अहमद द्वारा संयुक्त रूप से भभुआ स्थित जगजीवन स्टेडियम में स्वतंत्रता दिवस समारोह 2020 की चल रही तैयारियों का जायजा लिया। प्रत्येक वर्ष की भांति इस वर्ष भी भभुआ स्थित जगजीवन स्टेडियम में स्वतंत्रता दिवस समारोह का आयोजन किया जा रहा है। एक्टर सुशांत सिंह राजपूत मामले में जांच करने गई बिहार पुलिस की टीम के खिलाफ मुंबई में बांद्रा थाना में कंप्लेन की गई है। बिहार पुलिस की टीम के खिलाफ एफआईआर दर्ज करने की मांग की गई है। यह कंप्लेन की गई है कि महाराष्ट्र के करनी सेना की तरफ से कंप्लेन करने वाले अजय सिंह सिंगर महाराष्ट्र करनी सेना से जुड़े हैं और नवी मुंबई के न्यू पनवेल के रहने वाले हैं।
मुजफ्फरपुर में बड़ा हादसा हो गया। नदी में नहाने गए चार बच्चे डूब गए हैं। बताया जा रहा है कि हादसे में दो की मौत हो गई है, वहीं दो की जान बचा ली गई है। हादसा गहरे पानी में डूबने के कारण हुआ है। घटना मुजफ्फरपुर के कुढ़नी थाना इलाके की है। बताया जा रहा है कि पानी में नहाने के दौरान चार बच्चे डूब गए, जिसमें दो की मौत हो गई और बताया जा रहा है कि ये बच्चे पानी में नहा रहे थे। इस दौरान ज़्यादा गहरे पानी में जाने से ये बच्चे डूबने लगे। कोरोना काल होने से बिहार के निचली अदालतों में सुनवाई बंद थी, लेकिन कल यानी बुधवार से बिहार के सभी निचली अदालतों में एक बार फिर से न्यायिक कार्य की शुरुआत होगी। पटना हाईकोर्ट के मुख्य न्यायाधीश के निर्देश पर हाईकोर्ट प्रशासन ने सभी जिला एवं सत्र न्यायाधीश को सोमवार को इस संबंध में निर्देश जारी कर दिया है। पटना हाईकोर्ट ने निचली अदालतों को वर्चुअल कोर्ट में सभी प्रकार की मुकदमों की सुनवाई करने का निर्देश दिया है। बाढ़ के बीच एक वीडियो इन दिनों सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहा है, जिसमें बताया जा रहा है कि बाढ़ के बीच एक युवक बारात लेकर नाव में बैठकर बारातियों के साथ डांस कर लड़की वालों के घर पहुंची और उसकी शादी हुई। दरअसल समस्तीपुर के ताजपुर थाने के मूसापुर गांव से सकरा के भटंडी गांव बारात आई थी। बिहार में रावण की एंट्री हो गई है। रावण की टीम बिहार विधानसभा चुनाव में सभी दो सीटों पर चुनाव लड़ेगी, जिसकी घोषणा खुद रावण ने की है। भीम आर्मी के संस्थापक चंद्रशेखर आजाद रावण ने पटना में घोषणा करते हुए कहा कि आजाद समाज पार्टी के झंडे तले बिहार के सभी दो सीटों पर चुनाव लड़ा जाएगा, जिसके लिए भीम आर्मी ने कमर कस ली है। एक तरफ उत्तर बिहार में चारों तरफ पानी ही पानी है, चारों तरफ नदियों ने तांडव मचाया है, जिसमें एक जिला मुजफ्फरपुर है, जहां बाढ़ से चौदह प्रखंड प्रभावित है और लाखों की आबादी यहां पर बाढ़ की विनाश लीला को झेल रही है। वहीं इस जिले में एक तरफ तो बाढ़ के तबाही के रूप में को देखेंगे, वहीं दूसरी तरफ नगर निगम के वार्ड नंबर तेरह के कई मोहल्लों में पंप हाउस का मोटर खराब होने से मोहल्ले के लोग बिना पानी के ही जिंदगी जी रहे हैं। वहीं चापाकल में गंदा पानी आ रहा है, जिससे स्थिति और भी खराब हो गई है। मंगलवार को देश की आज़ादी का पहला बम धमाका करने वाले अमर शहीद खुदीराम बोस के बलिदान दिवस पर उन्हें याद किया गया। अलग अलग जगहों पर आज सरकारी अधिकारी एवं सामाजिक संगठन के लोगों ने शहीद खुदीराम बोस को श्रद्धांजलि दी और उनके योगदान की चर्चा की। ट्यूजडे टॉक को लेकर रणवीर नंदन ने कहा कि बिहार के छात्र और छात्राओं के बीच बहुत बड़ी जागरूकता हुई। कोरोना काल में भी छात्र जेडीयू यह निरंतर प्रयास कर रहा है कि सरकार द्वारा कॉलेज, स्कूल और कोचिंग संस्थानों के लिए जो योजनाएं बनी हैं उनका लाभ मिले। नीतीश कुमार के कार्यालय में बेटियों का शैक्षणिक विकास, कोरोना काल में भी बेटियां मेहनत कर रही है। बिहार की महिला डॉक्टर्स, नर्सों ने जिस कमिटमेंट से काम किया है, यह दर्शाता है कि बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने आधी आबादी के संदर्भ में कितना काम किया है, आज वो प्रदर्शित हो रहा है।
कोरोना वायरस से संक्रमित होने के बाद पूर्व राष्ट्रपति प्रणब मुखर्जी की हालत गंभीर बनी हुई है। उन्हें सोमवार को दिल्ली के आर्मी आरआर अस्पताल में भर्ती कराया गया था। यहां उनके मस्तिष्क के थक्के के लिए आपातकालीन जीवन रक्षक सर्जरी की गई। सर्जरी के बाद भी उनकी हालत गंभीर बनी हुई है और वह वेंटिलेटर सपोर्ट पर है। देश में बढ़ते कोरोना संकट को लेकर पीएम नरेंद्र मोदी ने बिहार समेत कई राज्यों के सीएम के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बात की। इस दौरान कहा कि जैसे जैसे वक्त बीत रहा है, महामारी अपना रूप बदल रही है और कई तरह की परिस्थिति पैदा हो रही है। इस दौरान पीएम ने नीतीश कुमार से कहा कि बिहार में कोरोना टेस्टिंग बढ़ाने की जरूरत है। देश में 80 फीसदी केस सिर्फ 10 राज्यों में है। मुख्यमंत्रियों से पीएम ने कहा कि इतने बड़े संकट के दौरान आप सभी का साथ काम करना बड़ी बात है। आज 80 फीसदी एक्टिव केस सिर्फ 10 राज्य में है। देश में एक्टिव केस 6 लाख से ज़्यादा है। अधिकतर मामले 10 राज्यों में है, इसीलिए इन राज्यों से चर्चा जरूरी है। एक अच्छी खबर उन लोगों के लिए है जिन्होंने कोरोना महामारी में एक योद्धा की तरह काम किया है और अभी भी डटे हुए हैं, दिन रात मेहनत कर रहे हैं और लोगों की सेवा कर रहे हैं। अच्छी खबर उन लोगों के लिए है जिन्होंने खुद कोरोना वायरस की जंग जीती है और अपना प्लाज्मा डोनेट कर अब दूसरों की जान बचा रहे हैं। ऐसे लोगों को अब सम्मानित किया जाएगा, वो भी 15 अगस्त को। दरअसल 15 अगस्त को गांधी मैदान में स्वतंत्रता दिवस की राजकीय समारोह आयोजित किया जाएगा। इसी समारोह में पटना जिला प्रशासन की तरफ से कोरोना वायरस और प्लाज्मा डोनेट करने वालों को सम्मानित किया जाएगा। इसकी पुष्टि खुद पटना के डिविजनल कमिश्नर संजय कुमार अग्रवाल ने की। डिविजनल कमिश्नर के अनुसार गांधी मैदान में इनके बैठने के लिए अलग से विशेष गैलरी बनाई जाएगी। अगली खबर, बिहार में कोरोना के कारण स्थिति भयावह होती जा रही है। इसी दौरान कई ऐसे अभिनेता हैं जिन्होंने मदद के लिए अपना हाथ आगे बढ़ाया है। ऐसे ही एक महान शख्स है अभिनेता सोनू सूद, जो लॉकडाउन के दौरान मसीहा साबित हुए हैं। सोनू सूद की मदद से घर वापस लौटे बिहार के दरभंगा के एक दंपति ने अपने बेटे का नाम सोनू सूद के नाम पर रखा है और बेटे के नामकरण में सोनू को बिहार आने का न्योता भी भेजा है। इसी के साथ ही आज के समाचार में इतना ही। देखते रहिए न्यूज़ 24/7।